हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। गाइस ये देखो, ये मैंने पुरानी साड़ी और पुरानी चुन्नी की पट्टी ली है। इस पट्टी की चौड़ाई ली है मैंने लगभग चार इंच। दोनों पट्टियों को हम ऐसे साथ में जॉइंट करेंगे। जॉइंट करने के बाद में यहाँ पे हम नोट्स लगाएंगे। इस तरीके से हमें इसके ऊपर दो नोट्स लगानी है। ये देखो, जितनी हमारी एक फिंगर आती है इस सुराख के अंदर से, ऐसा ही इतना ही बड़ा हमें रखना है। आप देखो, दोनों पट्टियों को साथ में लेते हुए इसके अंदर से हमें इसको निकालना है इस तरीके से। तो दोस्तों ये थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है कि बिल्कुल ही टाइट हाथ से हमें इसकी गुंथाई करनी है। ये नहीं है कि हम लूज हाथ से इसको निकालते रहेंगे, कहीं एक पट्टी हमारी गुंथाई हो जाए, दूसरी पट्टी है वो बिल्कुल ही लूज रह जाए। तो इससे हमें थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान रखना है। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, तभी आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से ये जो प्यारा सा doormat है ये बनाकर तैयार किया है बिना सिलाई बिना मशीन से। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये इसकी सीधी साइड है, तो सीधी साइड होगी उस साइड में हमारी ये एक जैसे हमारी मटर की साइड फली की होती है सेम उसी तरीके से ये डिजाइन्स बनकर तैयार होगा। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये देखो पूरी डोरी को मैंने गूंथ कर तैयार कर लिया है। अब हमें क्या करना है, देखो इस doormat को सील कर तैयार करना है। देखो यहाँ से हम इसको पकड़ेंगे और इस साइड से हमें देखो दोनों साइड से हमें थोड़ा थोड़ा कपड़ा उठाना है और ऐसे हमें सिलाई करनी है। इस डोरी को हम राउंड शेप में लेंगे और इसको सिलाई से कवर करेंगे इस तरीके से। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स लोगों में शेयर करें। अगर फ्रेंड्स आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास में जो बेल आइकन है उसे आप प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंचता रहे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स इस डोरी को हम ऐसे रखते जाएंगे और ऐसे हम दोनों साइड से रख थोड़ा थोड़ा कपड़ा उठाते हुए हम इसकी सिलाई करेंगे। तो दोस्तों अगर आप भी इसे बनाना चाहते हो तो प्लीज़ आप भी इसे एक बार ज़रूर बना के देखिएगा। बनाने में बहुत ही आसान है। देखो इसके अंदर ना हमें crosia चाहिए, ना हमें सिलाई चाहिए, ना कोई सिलाई मशीन चाहिए। सिर्फ हम एक सुई से और अपनी पुरानी साड़ी से बिल्कुल ही आसान तरीके से और बहुत ही कंफर्टेबल, बहुत ही मजबूत और सॉफ्ट पायदान बनाकर तैयार करेंगे। तो दोस्तों काफ़ी फ्रेंड्स लोग ये बोलते हैं कि ये बनाने से तो बेटर है कि हम मार्केट से ले आएंगे, बट फ्रेंड्स मार्केट से लेके आते हैं उसमें हमें कम खुशी होती है, क्योंकि ये बोलते हैं कि ये मार्केट से लेके आए, बट देखो जो हम हाथ से चीज़ कोई बनाते हैं तो उसमें हमें एक अलग सी खुशी होती है। हम बोलते हैं कि देखो आज ये मैंने घर पे ये वाली चीज़ बनाई है, देखो कैसी लग रही है। तो सभी यही बोलते हैं कि हाँ अच्छी लग रही है। एक बार सुंदर बनेगी, दूसरी बार उससे भी काफ़ी सुंदर बनेगी, तीसरी बार उससे भी ज़्यादा सुंदर बनेगी। तो ऐसे ऐसे हम आगे आगे बनाएंगे तो हमारी हर एक चीज़ बहुत ही शानदार बनकर तैयार होगी। तो इसके साथ ही देखो फ्रेंड्स, हमारा पूरा doormat है वो बनकर तैयार हो गया है। कितना ही सुंदर लग रहा है। प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आज की ये वीडियो आपको कैसे लगी। Bye friends.